Good morning. आज हम लोग पढचने वाले चैटर नंबर त्री, करन इलेक्टरिशिटी। यह क्aviust चैटर पढने वाले हैं? और आप़ों को बताइए कि फर्स्ट जेटर। proud यह कंदो को ने को पढ़ाया क्वेवन ने इक्णिक पाथेल्ग इन येi आपकी बाड़े की एक्जाम पक्कप होगी, अब किस तरह के से प्रिपरेशन करना भी पूरा दिए आप घर पे हो, तो आप छुट्टियों में हो, इसका मतलब यह नहीं कि एक विज देख लिया, फिर उसे लिख दिया, जो लिखी होई PDF है, उसे खोटा, जो फोटो लेके उ तो जी तरह हो सके घर पे हो, तो ज्यादा सी ज्यादा प्रिपरेशन करो, ठीक, आप ज्यादा टाइम बेस्ट नहीं करते हैं, आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, चैटर नबर 3, और यह बहुत ही अच्छा चैप्टर है, आप स्टार्टिंग से मेरा फर्स स्टार्ट करता हूं, ज्यादा वक्त नहीं लोगा, थोड़ा टाइम, थोड़ा वक्त लोगा, पर आप लोगों को पता है कि मैं initial में, पूरा चैप्टर आपके दिमाद में पहले फिट कर देता हूं, फिर चैप्टर स्टार्ट करता हूं, चैप्टर शुरू करने से पहले यह आपको पता चलना चाहिए पूरा चैट्टर हम क्या पढ़ने वाल है तब ही चैट्टर हो मजाएगा आपको continuous में आपको step wise पूरा चैट्टर अच्छे से समझाओंगा 10-12 लेक्षर में यह चैट्टर भी खदन कर देंगे यह थोड़ा बड़ा चैट्टर है लेकिन हम जितना हो सके उतना कम लेक्षर में कम्प्रीट कर देंगे इससे तो कम्प्रीट ध्यान रफना रिवाडियस और अफ्टर लॉंग टाइम फिल से हम लेक्षर स्टार्ट कर रहे है मंतरी बीच में एक मंत की तो घैप हो जाती है फूँ बात दिहीं अब करदी जो वह हम परने है पूरा इ्लेक्टरिसिटिम के बारे में इस कर आए आप लोग एको पहले से पता है कि क्या है अजी पFrत किसे कहते क्यों कि आप लोग स्ंदर्टेट टंट में पढ़े ज़ल अपगंद स्प्रत के सुप गई आप लोग स्थाधियर क्राइब लिपांट सब्सक्राइब आ खुला कर अजिया और साथ तो आम यहाँ जोट की तो से खटिडरी में वैसलिए तो इहां पर करन इलेक्रिसिती फूरी रैट्रीस अमें सब्सक्राइब इलेक्टरिसिटी है क्या ये करंट क्या है करंट जैसे चैनु पर चा। बेसे चाहरे यहां पर आफो करते हूं उसमा करते जूशाब-डार गरता है यही flow of charge current, electric current से, क्योंकि electric charge से जूना होआ है, इसलिए electric current है, जैसे real life में, आप electricity की बात करो, electric current की, तो आपने transient current भी देखा हुगे, जैसे आपने मॉंसुन है, तो आप लोगोंने देखा होगा, बिजले गिरती है, तो वो transient current, कुछ ठोड़ा सा current लेके आती है, फिर चली जात है, तो उसमें आपने देखा होगा, कि यह जो transient current है, जो मॉंसुन है, अभी देखा होगा न, पारिस में होता है, जो बिजले की हो, जैसे कही मनतब आपने सुना होगा, यह इतने, यह expired होगा, इसको पकड़ लिया मिच नहीं है, यह पकड़ लिया, तो आप लोगों को समझ है, तो भी न, आपको समझाऊंगा, जब लोजिक से आप समझ ले न, कि पूरा सैमिस्टर 3, जो पूरा इलेक्ट्रोन पे ही पढ़ ले आप, इलेक्ट्रोन इस वाट, वन टाइओ पार्टिकल यह छोटा सा पार्टिकल है, जिसका मास 9.1 इतना इतना छोटा सा पार्टिकल है, जिसे हम देख भी नहीं सकते है, वही पूरा सैमिस्टर 3 पढ़ा लाए आपको, क्योंकि आपनो चेप्टर न, नुमर वन पढ़े, क्या था हो, इलेक्ट्रोस्टेटिक्स था, रियालिटि में आप पूरा इलेक्ट्रोन का मेकेनिक्स पढ़ रहा हो, इलेक्ट्रो मेक् बनता है, और electron को dynamics से जोड़ दिया, electrodynamics बनता है, तो electrostatics और electrodynamics दो अलग अलग branch होई, हाला के पहला जो है static, उसमें होता क्या है, charge at rest, क्योंकि हम chapter number 1 पड़े, तो क्या आपने charge को मों करवाया था, नहीं, हम charge को rest करे लिया था, मुझे करकुले चार्ज की का है । फोरस टॉ Forms करता है। इक Всार चार्ज टो सहा गारता है। यह अगीरा अगीरा हम पढ़े लेकिन कहीं भी चार्ज को आपने मोशन नहीं करवाया यह आपका फ़र्स्ट चेंटर था तो लॉचिक से आप समझो कि जो चार्ज को रेष्ट पे रखते हैं वो इलेक्ट्रोस्टेटिक होता है अब अच्छे लिए समझ दो ठीक है अब सेकंड चेप्टर में जो उसका पॉर्शन था उसमें हमने क्या किया जब एक चार जो रेष्ट पे होता है और दूसरे चार्ज को आप मोह करवाते हैं कि सारे चार्ज फ्लो नहीं कर रहे एक को रेष्ट पे रखा दूसरे को मोह करवाया तो एक पोटेंशल क्रियेट हुआ जो एलेक्ट्रोस्ट्रेटिक पोटेंशल था या पोटेंशल एनरजी के फॉर्म में स्टोर हुआ यह सब चीज आपने सेकंड चैप्टर के आधे पो आफने इस पे हो तो हम से क्या पढ़ते है इलेक्ट्रोस्टेिक्स मतबके पै 완 दूसर दोसरा दोनों चैप्टरँ आपने इलेक्ट्रोस्टेalिक्स ने मतला छिए से मतलाब मैं पहले ही बताब मैं आद छोट आजा रहा रेक्टर कलेंगा और कुछ छोगई मेल notine होगा ने भीजो ने या ना मुका होगा के यही हभी ह wars權 यो कुछ टालिक्टिक हमिस्ट के जा रहे हैं classic यहाई ज juro व्लीक गिश्ग क儿 लिख्थ अरण टाइंतों को नोगत्न गंटते को यहीं अमें इसमें जो डायन के बारे में पड़ना है कि चार्ज जाए पहलागए और उस फागणा बहुत सब्सक्राइम, तो basically अगर electron को ही नुट करवाना है, इलेक्ट्रों के मोशन के बारे में ही पड़ना है, तो इलेक्ट्रोन बडी में पहले से होना चाहिए फ्री इलेक्ट्रोन और फ्री इलेक्ट्रोन नहीं इंस्यूलेटर में होते हैं फ्री इलेक्ट्रोन नहीं सेमी कंड़क्टर में होते हैं तो सिर्फ और सिर्फ फ्री इलेक्ट्रोन कंड़क्टर में होते हैं इस चैप्टर में पूरे चैटर में रिखा हुआ है पूरा चैप्टर है इस चैप्टर न कॉनसे टापिंगा पड़ने वाले हो आपको थोड़ा हाई लाइट करवा दूँ तो आपको अच्छे दे समझ माहिए कि नेक्स गोल किया इसके पास क्या स्टाट करने वाले है हमको पहले एक्रण के बादे बारे मता हुआ पहले दियल यह इंगी रीक्ति क्या अइस पी थे मिश्यश्के किया है पर करने के बाद क्या fundamental low है या नहीं यह सब चीज़ां में पता लगा रहा है तक मिसके रिलेशन बीट्विंग वाल्टिज एड करन पी एनाई उनके बिचकर दो रिलेशन हमें निपाल रहे हैं वो हम ओम-slow में देखेंगे उसके बाद जैसे में पहले ही बता बाद के इंसुलेटर क्यों नहीं तो क्यों नहीं है तो इसके बाद आप सेड़ीशन्स जैसे मैं बता रहा हूं तेक ते रहा ना रेजिस्टन्स रेजिस्टन्स के बारे में नॉर्मली तो आप पर चुके होगा तैंस में रेजिस्टन्स के सेरीज एंड पैरलल कनेक्शन भी आपने तैंस में कियोंगे लेकिन यहां तो कुछ दिफ्रेंट है यहां यहां के नेट्वाक आएंगे उसमें सीज पेरलल हमें कर रहे है तो थोला डिफिकल्त हो लाएगगा पट डिफ्रेंट होगा यह रेजिस्टन्स के बार में पढ़ना है रीजिस्टन्स के बार में है क्या होभी तो हमें समझना है उसका बाद हम पढ़े कि करण जो बिला जै आता, वो ए जै से रैनोट करते हैं, तो इलेक्त्रिक करंट डैंसिती खिट्रफिनेशन है जै, उसे भी हमें समझ नाए कि कोई कुछ सेक्षन एरिया इतना बड़ा वायर है चोटा सा वायर है कितना करंट फ्लो करना यह आपको density से बता चलेगा तो यह अब करंट density फिर उसके बाद आएगा conductivity और resistivity यह दोनों एक constant है एक प्रापटी इस है का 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 रेजिस्टिविटी इसके बाद हम करेंगे drift velocity आला कि पहले आपने चैटर फॉर्ड प्रसंचर से थोड़ा सुना हो drift velocity क्या हाला कि मैं पूरा detail बापको इस chapter में पढ़ाऊँगा reality velocity is what displacement by time मतलब that means कि electron अगर motion कर रहा है तो उसकी velocity drift velocity बहुना चाहिए drift velocity is what constant velocity constant velocity that means acceleration is zero acceleration zero हो तो velocity constant रहती है यह सब तो आप लोगों को सहे दिया दो 11 में बहुत सालों पहले fourth chapter में कहा acceleration third fourth motion in a straight line motion in a plank sir जाने दो इतनी दूर कहा ले जाओ ठीक तो हम drift velocity हाला के चलाओगा तो और ज्यादा समझ माएगा उसके बाद आप देख सकते हो temperature effect इसके बादे में हमें क्यों पढ़ना है तो आपको बहुत अच्छे से समझना रहेगा अलागे अब temperature effect वाला topic परेंगे बाद में क्यों कई मरतबा ऐसा होता है कि seasonable जैसे temperature plus minus होता रहता है monsoon है या summer days है तो 45-46 temperature आप डाउन रहता है तो जो properties जो आप use करो जिसमें से current pass out हो रहा है तो वो जो material है वो material हो सकता है कि temperature की effect की वज़े से conductor है तो insulator बन जाए तो हमें temperature की effect check करना पड़ेगी कि नॉर्मल मानलों कोई वायर आपने copper wire खुला खुला सा रख दिया बार की तरफ की बात कर आपके घर से बार कोपर wire खुला रख दिया और summer days चलो है 45-46-47 degree temperature अप है और ऐसी situation में क्या रखता है क्या क्या करना दोस्तों से फ्रोता रहेगा नहीं क्योंकि अधिक करना बहुत जरूरी बनता है इसी दिर्म टैपरेचर के बारे में चेक करेंगे कि टैपरेचर क्या इफेक्ट करता है उसके बार अधिक करता है जो रियल्डी में आपको बतायेगा कोई इलेक्ट्रिक फिल्ड की वज़से जिस स्पीड से चार्ज मुव कर रहा है उसे ही नियुक चोटी सी फिल्फडेर्एब्रेशम क्या रियल लाइफ अधिक्ति की होने की वज़र से क्या क्या कशहлы हो जाता है अटनों तु 파ेंद्ध की होना चाहिए या नहीं होना चाहिए तो आप तो सोचो कह रिकर दो आप सोच को आपके सामें कोई resistance नहीं है तो आपको भी नहीं आएगा resistance होना चाहिए तो resistance कई है तो जासे आपको सिर्फ समझा रहा हूँ हाला कि हम practically बात कर रहे हैं यहां की मैं बात करहा हूँ जो current पास्वरा जिस wire में उसमें resistance होना जरूए क्योंकि सब्वी devices आपके घरों में जो है क्या सब्वों में ज्यादा current चाहिए कुछ devices ऐसे हैं जिसमें थोरी सी energy चाहिए थोड़ा सा current चाहिए को resistance ज्यादा भी होना चाहिए तो कई मरतबा resistance इंपर्टन भी रहता है ठीक है तो हम उसमें ऊपर रिश्टेंश के बारे डिटेल में नहीं है लेकिन वही carbon resistance के बारे में है, जो आपने देखा होगा, जब मैं पढ़ा होगा तो आप कहोगा, यस सर है, ऐसा कुछ देखा हुआ है, वही carbon resistance में, हम carbon color code design करेंगे, triple C है, अलाकि यह computer का course नहीं है, carbon color code, triple C, हम वो भी decide करेंगे, जो आपको अच्छे से मैंने PDF में लिपके देजा उसके बाद हम बात करते है, energy and power, वहापनों सोचो कि energy और power को किसे बुझ सकते हैं, क्योंकि आपके घरो में, जो meter लगे होते हैं, जिसमें आपका light bill, light bill के बारे में सुना है, जो आपके घरो में supply होता है, AC होता है, और जो meter लगे होते हैं, उसमें से कुछ unit check करते हैं, और आप यूज क्या करते हो, power, या देना, आपनों 1 kWh, 1000 joule, energy, 1000 joule आप एक कंटे में, यूज करते हो, ये तो होता है, power, तो ये, जो power आप यूज करते हो, उसी से आपका light bill बंचता है, unit check, per unit, जो government decide करें, अला कि इसके बादा है, इसके बादा है, इसके बादा है, इसके करणर में देख लिया, इतना amount है, खादा हम, ये light bill बंचता है, लेकिन आप सोचो कि जब आप chapter 7 AC पढ़ोगे अच्छे से, तो आप घर जाके देखोगे, उस light bill में क्या-क्या छपा हुआ है, इस corner में क्या है, इस column में क्या है, इस box में क्या है, हर चीज को आप अच्छे से परोगे power factor जैसी जो effective है, जो quantitative हो भी आपको समझ माईगी, जो light bill में छपे हुए होती है, और आप light bill को समझ भी पाओगे, कि ये क्या-क्या amount लिखे हुए, अभी तो कुछ समझ भी नहीं आता amount, डेकते बात खतम, हाँ पुपा इतना आया बात खतम, यास, अच्छे से समझ हो लिया, और यहां में हमें energy और power के बारे में पढ़ना है, ठीक है, अब energy जो बिलती है, जो beneficial भी है, energy कभी loss भी होगी, जैसे मिलती है तो electrical energy है, loss होती है, तो heat energy है, जैसा जैसा फो, जैसी-जैसी, situation device की उस तरीकिसे हम energy use करेंगे, उसके बाद हम परेंगे, series and parallel connection of resistance, ये तो परेंगे, यहां से अगें रिपीट करेंगे, लेकिन यहां भी तो circuit होगी, series and parallel resistance की, वो 10th level की ने, थोड़ा अप होगी, यहां स्टार डिल्टा, मैं आपको इतने network करवाँगा, कि आपको होगे, यहां सर, कुछ हो तो चैंजी से, मैं आपको घुद भी करूँगा, और जो बैटरी, बैटरी को हम खोलेगे, जैसे बैटरी हम नौर्वल लाइं, क्या करते हैं, इस तरीके से मैंने symbol ड्रो कर दिया, जैसे यहां पर आप देख रहे होगे, यह बाद, प्लस माइनस, तो मैंने कहलेगे, कि आपको आपको सर बैटरी, वी वल्ट के बैटरी, अब य सेल, इस तरीके से कोई भी, डैनियल सेल, यह बगेरा, जो उतर chemistry में आप लोग बैटरी वगेरा, यूज करते होंगे, तो जो चैनिकल से बनी हुई होती है, वी बैटरी होती है, उस बैटरी के अंदर हम जाएंगे, यहां पर, हम चेक करेंगे कि यह EMF क्या है, EMF का मतलब ह force, electron को motion करवाने के लिए force तो लगाना ही पड़गा, आगर किसी body को accelerated motion करवाना है, तो उसके force act करना, मस्ट, ज़रूर ही है, force करना, तो क्या से चलेगा, electron, तो भही force होता है, EMF, Electromotive Force, ठीके, उसके बाद, internal resistance, यह जो internal resistance है, वो बैटरी के अंदर था, इसके अंदर हाँ, हाल केमिकल समझते होना उस केमिकल की वज़े से कुछ एनर्जी लॉस होती है और वही उसी को कहते है इंटर्नल रेजिस्टर्स स्मालर ठीक है उसके बार सिरीस पहला दो कनेक्स रॉप सैल आप कई मर्दब आपने दिखा होगे भाई साब यह सैल तो समझते होना आपने जैसे कि इसमें भी सैल आता है इसमें पर आपके वर्ट वर्ट जो भी सपने साथ होता है तो यह जो तरह त्या प्राइबरी बदै ओर से कटर्डरी से क्यानल जैसे इसमें है अभी जो सेल यूज होगा फिर उसे फैक नेंगे फिर नहीं डवागा लेकिन सकंड़ी जो होता है वो चार्ज भी होता है इसली है है अहलागे वो ना समझ मैंता है कि भी होगोगोग। यह भी connection हम देखेंगे series और parallel, क्या इन cell को आप series में जोड़तों, parallel में जोड़तों, तो किस तरीके से equivalent ENR क्या होगा, equivalent voltage क्या होगा, यह सब चीजिए हमें check करना है, उसके बाद किर्चॉफ लो, यह एक last portion है, प्योंकि आप यह जो कुछ भी पढ़ोगे, उसके बाद यह last portion, किर्चॉफ लो सिर्फ नेटवर्क के लिए, जैसे कही मरतबा आपने complicated network देखेंगे, जहां पर बहुत सारे wire पास होते हो, और मैं आपको कह दूँ कि इस wire में से कितना करन जाएगा, आपको बहुत सारे wire में, हमें क्या पता इस में से कितना करन, तो ऐसी situation में, जहां बहुत बहुत सारे resistance एक साथ है, capacitor एक साथ है, बहुत सारे battery एक साथ है, सभी एक ही ने टोड़क में, and that situation, एक ही सरकीप में सब चुरे हुए हो, तो ऐसी situation में हम किर्चॉफ लो लगा सकते हैं, और किर्चॉफ में दो लो दी आपको, first and second, दोनों हमें आरग रख पढ़ना है, first low ज यह जो line की है, यह कोई theory नहीं है, अलाग किर्चॉफ से आप last माई दो, किर्चॉफ को समझो last में, लेकिन यह जो last में माने दीन लिता हुआ है, Winston Bridge, Rehistorn Bridge, अलाग कि इससरे के सब वर्ट से पढ़ेंगी क्या, Winston Bridge, यह जो है meter bridge, और third number, potential meter, Winston Bridge का एक practical है, जैसे आप practical भी करोग जया था practically है, Winston Bridge, meter bridge दो practical है, और potentiometer के तीन practical है, जैसे के EMF वाला, दो बैटरी का EMF और कंपेर करने के लिए और internal resistance fine करने के लिए, बैटरी का EMF और कंपेर करने के लिए, और उनका internal resistance Fine करने के लिए, और उनका internal resistance fine क्रिए एक तो और यह तिम प्रैक्तिकल जो last में आपको जी सब्सक्राइब आपको अधर्स्टैनिंग गुआ पूरे चप्टर में हमें इलेक्टरिशी की समझ रहे हैं इलेक्टरिशीटी की बात आती है तो V is equal to I ohms लोई आता है उसमें V voltage, I current और R resistance तो उनके बारे में हम डिटेल माँ पढ़े हैं कौन सा material यूस होता है material पर temperature क्या effect करता है material में किस तरह की property जो कि conductivity, resistivity की तरह material में current जो पास होता है वो उसमें किस तरह किसी density होती है उस material में जो charge भाग रहे है जो motion कर रहे है उनकी velocity क्या होती है वो भाग रहे होते तो हमें क्या कहते है mobility के बारे में पढ़ेंगे उनके बीच में जो आता हुशनम resistance कहते है वह भी एक तरह का resistance उसके भी कुछ होते है उसके बारे में पढ़ेंगे उसके बार जब electron मूँ करेगा तो वो convert होगा energy निया form में वो generate करेगा power तो उस power के बारे में पढ़ेंगे फिल हम लोग वह resistance को बहुत कुछ इस chapter के बाद आपको समझ भाए जाएगा कि किस तरीके से connected है क्यों यूज करते हैं इस सर्कीट में यह क्यों लगाया हमारे घरों में जो वायर है थीन वायर क्यों है एसी का वायर जो आप यूज करते हो आप आप लोगों ने देखा हो कि वो थीक वायर है बहुत सब्सक्राइब होता है जो किस तरीके से वर्क करता है तो ऐसे बहुत सब्सक्राइब इंट्रेस्टेंग टॉपिक इस chapter में है जो आपको बहुत मजाएगा यह भी क्या होगा स्टार्ट किया चैप्टर इंट्रोडक्शन बताया नहीं सिर्फ आपको यह बताया कि चैप्टर लग कॉंसेट टॉपिक बढ़ने हो और चैप्टर स्टार्ट ही नहीं है ठीक है आपको अच्छे समझना होगा है अर्य रडियस हो नो क्लियर है यह पीठ्यर पूरा दिवा और चार्ज इलेक्ट्रोन हो या प्रोट्रोन हो दोनों का चार्ज सेम 1.6 इंटू 10 रेस्टो माइनस 90 होगा इलेक्ट्र की को समझना है अच्छी तरीग से कहीं भी हम दीपली पढ़ाएंगे आपको करन प्रो … कि अच्छे से पढ़ाएं तो हम पहला च्छार्ट करेंगे अब पढ़ने वाले हैं कि एकड़ की सुभौार करेंगे अच्छे से ध्यान रखना क्या अब तक जो स्पीड में कहा है तो कुछ समझ बनाया और तो कोई बात नहीं इस अंट्रदक्षन था लेकिन अब जड़ा है तो परफेक्ट श्लोर में थोड़ा चलाओ ने अच्छे से दियान रखना है तो हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रिक करन के बारे में इसे करिए उसकी रफिनेसिंग क्या है रेट आफ रोग चार्ज तरके टी टाइम में क्यों जितना चार्ज अगर किसी कंड़क्टर में से कुई यहां यूए फ्लो कर रहा है तो अगो उसे कहते है उक्टिक हैं अब यहां पर आपको दिया हुआ कि क्यो प्लस पोजिटीव चार्ज एड क्यो मैं तो आप देख सकते हो कर गेंक्द्रु दिया और पोसुनेनिगीटीव। खुर पान्दूर पहुजिट्टिव थैस कॉल दोनन मोशन कर रहा है जल्ए किसा बी कंड़क्टर के अंदर कॉन बोशन कर रहा है ? अलाएक प्रोटोन तो लेज मैं आैल के form में जैसे रेच्ट प्रिय हुँ होुध है बट मान लेते हैं कि पॉजिटिव और नेगेटिव जो चार्ज है दोनों मोशन कर रहे हैं मतलब कि इंसाइड दी कंडुक्टर वाय है, फ्लो अफ चार्ज, that means, what? इलेक्टरोन और प्रोटोन बोथ चार्ज और मोशन कर रहे हैं समझ बताना है अब इंत्म सेंपल लोजिक नॉर्मल डेफिनेशन से मैं बताऊंगा कि फ्लो अफ वाटर होना उसे करन्ट, that means, फ्लो अफ चार्ज मतलब कि इलेक्टरोन प्रोटोन का करना motion करना उनका flow होना charge का flow होना है उसे ही हम कहते है electric current ठीक है तो यह बता रहा है आपको कि नेट amount of charge inside the conductor q is equal to q plus minus q minus positive minus negative इतना net amount of charge होगा inside the conductor तो current i is equal to q i यह formula of standard type का परति है, normal formula, i is equal to q by t. ठीक है? तो इसी formula से यहाँ पर मैंने दो current निकले, एक average current है, दूसरा instantaneous current है. Average और instantaneous, average क्या होता है? delta t time में delta q amount of charge flow करेगा, तो average current sigma i, यह जो simple होता है न, average का होता है sigma, sigma i is equal to delta q by delta t delta q technical amount of charge and delta t time interval कितने time interval में कितना amount of charge flow कर रहा है यह आपका average current है और यह current है instantanes instantanase current एक मिलक्त नेंस small time interval में आप थोड़े से time में अगर आप कोई कशाइं करते हो तो अब क्या लिविट डिल्टाइट टेंज तू डिल्टा वाई दिश्मॉल आई थोड़ा करन्ड हो ना बहुत स्मॉल करन्ट तो उसे मिप्ते वाई से रैनोट खरेंगे तैसे कहा पर यहां पर लिखा bet small i is equal to what limit delta t tends to 0 delta qa delta t अब कभी भी मालो कि बहुत लंबा एक wire है उस wire में इतने छोटे से हिस्से में यहाँ पर current कितना है आप इतना measure करोगे तो उसे instantaneous कहेंगे कुछ moment है में 1 second में 2 second में थोड़ा सा current उसे कहेंगे instantaneous और वो जो current होता है अब सोच लो कि यह पूरी marker की length L है और इसे divide कर दिया derivative form में और मैं कहा दिया इतनी की length क्या तो आपका होगे DL से और इस DL का integration करोगे तो again L तो derivation का का काम तोड़ देना है integration का काम जोड़ देना है यह normal definition में आपको बताया था तो यह जो होता है देना derivative उस form में उसे लिखा जाता है small charge dq small time dt तो instantaneous current is equal to what i is equal to dq by dt that means charge q का time के respect my derivation यह ही आपको क्या देता है instantaneous current देता है समझे रहा है अब यूनिट की बाहर करते हैं normal है कि आप लोगों को अब कुछ मैंना कुछ नहीं बता है यहां को बताऊंगा क्या चीज़ा है तो ampere उसका unit है और दूसरा unit है यहां से charge per time तो charge का कुलम और time का second column per second यहां पे दो unit बनेंगे एक ampere दूसरा पूलम पर second उसके अलावव यहां पर देख सकते हैं आपके electric current इलेक्रिक करण्ट कौन से quantity है scalar या वेक्टर तो अगर दो ही option आपके पास है आपको पूछ लेता है इलेक्रिक करण्ट स्केलर है या वेक्टर है तो आपको स्केलर क्याना है लेकिन आपको ऐसा पूछ ले कि electric current scalar vector या तैंसर quantity है तो उसे आप टैंसर करोगे कि इलेक्रिक करण्ट एक और आप लोग तक पड़े मैंने आपको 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 स्केलर कॉंटिटियम किसे कहते है तो सिर्फ मैंने उसे काम चल जाता है तो सिर्फ मैंने उसे काम नहीं चलेगा आपके किसी बोडिपे force लगाँ, force factor quantity किस direction में force लगा 20 तरव या 20 तरव या 20 तरव that's important that means require magnitude with direction vector quantity but tensor is what tensor quantity के है चिसमा magnitude and direction दोडो चाहिए तो आप लोग सोचे किसमा magnitude और direction दोडो चाहिए तो आप लोग सोचे किस स्वाइक्टर में बी तो औही रूल्स था tensor में उसमें भी magnitude with direction इसमें भी magnitude with direction लेकिन लेकिन डिफरेंस क्या है दोडों में तो factor quantity में direction का होना मस्ट है और tensor quantity में direction का होना सोड मस्ट नहीं है आप ऐसा मान लो कि अगर इसी ली आप यूज कर रहा है यहां से क्वायर पास हुआ मान लो यहां से 10 ampere current अंदर की तल अपाय तो मैं आपको कैगो इस तुप 5 ampere कर रह गया तो इस तुप कितना गया तब लोजिक से बदा सिकते है तो दस अंदर आया पांच है गया तो उखर कितना जाएगा पांच Ampere जाएगा लोजिक से आपने बता दिया जैंता है कि लोगिक सीरोड कि बता दें जैने लेकिन तुम लॉटिक से लेकिन आपको पूछो कि यह जो इलेक्टिक करण्ट है यह सारी कॉंटिटी कैसी है कि जिसमें आपको वैल्यू दिये मालोग करण्ट पर बता दिया पांच एंप्यर करण्ट है तो सीधा लेलो वो स्कैलर कॉंटिटी यह बात था लेकिन आपको बहुत सारे वायर है इस तरह करण्ट है दस एंप्यर करती है तो आपको क्या कहना है टैंसर कॉंटिटी तो यहां पर आप समझ गए होंगे मैं ज्यादा वीकल्म नहीं जाता अभी हमें बहुत कुछ पढ़ना है मैं सिर्फ आपको इकना बताऊंगा कि फ्रेक्ट्र कॉंटिटी में डिरेक्ट्र मस्ट है होना ही चाहिए हाला कि टैंसर में मच नहीं है रिक्वायर होगी तो ठीक है नहीं तो स्केलर सी चला लेंगे थीख है तो इलेक्रिक करण्ट इस टैंसर कटूंटी अधि करते हैं कि अधिक्यू को सब्जेक्ट कर दो क्या लिख सकते हो आई इंटू डी ती तो दोनों तरफ इंटीग्रेशन करोग तो Q is equal to integration to I dT सिंपल लाजिक यही है कि आप इस फर्मुला को देखो और इस फर्मुला को इन दोनों है डिफेंस के है यहाँ चार्ज का टाइम के रिस्पेक्ट में टरिविशन है तो आपको क्या देता है? करण देता है और यहाँ आप देख सकते हो कि आई का टाइम के रिस्पेक्ट में इंटेग्रेशन है जो आपको चार्ज देता है तो situation यह है कि अगर कोई example में आपको चार्ज दिया हो तो आप करण फाइन कर सकते हो अगर कोई example में आपको current दिया हो तो आप चार्ज भी फाइन कर सकते हो चार्ज दिया है, current फाइंट करना है तो derivation करेंगे, और current दिया है, charge फाइंट करना है तो integration फाइंट करेंगे, क्या सुखना, और अच्छे से मैं आपको PDF लिखा भी है, तो आप देख सकते हो, दोनों example अच्छे से मैंने solve भी किये, तो मैं यहाँ पर ज्यादा time waste नहीं करूँगा, और दो example आपको दिये, मान तो charge time के साथ 2t square plus 1 formula से change हो रहा equation से, तो t is equal to 2 second का current क्या होगा, तो आप यह formula apply कर देना, बने यह आपे लिखा हुआ है, कि इसका derivation करना, उसमें time put कर देना, कितना दिया हुआ तो आपको करनद मिल जाएगा, उसी तरह, I की equation हो time के साथ current, t plus 1 equation से change होता है, तो t is equal to 1 to 2 second, यहाँ पर आपको time interval, duration दिया होगा, इतने second से इतने second तक क्योंकि integration में limit लेना पड़ेगी, तो 1 to 2 second, कितना charge होगा, तो आप क्या करोगे, इस equation का integration करोगे, तो आपको charge मिलेगा, तो मैं ज्यादा deeply नहीं लोगा, सिर्भी तना बता होगा, कि charge है, derivation करो, current मिलेगा, current है, integration करो, charge मिलेगा, I से Q ला सकते हैं, Q से I ला सकते हैं, simple, अब मैं बात कर रहा था, conductor, insulator और semiconductor, तो हाला कि insulator, जैसे के wood, glass, rubber, यह सब चीजे हैं, जिसमें free electron नहीं होते हैं, क्या इसमें कभी current pass होगा, आप लोग normal life में, आप यह सब practically पढ़ते हो यार, ऐसा कि मैं रट्टा मने वारा हो, आप real life में देखो, क्या, wood मैं से कभी current pass होगा, नहीं, तो वो सारे insulator हैं, जिसमें free electron नहीं होते हैं, क्योंकि उसमें, क्योंकि उसमें क्या energy, जो valence band, conductor band के बीच में, जो energy क्या होते हैं, बहुत लार्ज होती हैं, अला कि यह सब क्या है सर, chemistry में आएगा, लेकिन अभी सिर्फ इतना बताऊंगा, इंसulator में free electron नहीं होते हैं, अब बात करते हैं, समी conductor में, तो समी conductor में कौन सा example है, carbon, silicon, germanium, carbon, silicon, germanium में आपको पताऊगा कि यह सारे, ऐसे semiconductor हैं, जिसकी last orbit में 4 free electron होते हैं, यारे न आप लोगोंको, लेकिन यह एक atom में 4 होते हैं, तो वो आपस में covalent bond से जुड़ जाते हैं, अला कि उसमें कोई free electron नहीं बसता, तो 0 Kelvin, initial, जो आपका room temperature, initial 0 Kelvin temperature में, semi conductor में electron covalent bond में होते हैं, अला कि कोई free electron होता नहीं है, इसी वज़ासे हम उसे use नहीं करते हैं, तो semi conductor को use नहीं करते हैं, क्योंकि free electron नहीं, water में है, इसके पास भी free electron नहीं, तो बचा क्या, conductor, इसी लिए हम conductor यूज करते हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है, copper, aluminium, यह सब ऐसे conductor है, जिसमें free electron होते हैं, और electron का free होना must है, क्योंकि आपको पहले ही मैंना बता दिया, कि हम पढ़ रहे, electron को motion ही करवाना है, electron को ही more करवाना है, तभी तो electrodynamics पढ़ेंगे, तभी तो electricity समझ में है, समझ रहा, तो हम किसके बारे में पढ़ेंगे, conductor, इसलिए मैं, जितने भी example लोगा, मैंने वताजिए यह conductor है, यह conductor होते हैं, आप standard 10 से आपको logic पी जाज है, कि current की direction, यह आपना पढ़ा होगी, electric current i की direction, क्या electron की direction है, क्या उसे opposite होती है, मालोग, electron इस तरह more करता है, तो current ऐसे जाएगा, तो आप देख सकते हो कि positive charge left की तरफ, तो negative charge right आ रहा है, तो current electron की क्या opposite में जा रहा है, that means क्या current की वही direction रहेगी जो positive charge की direction, simple logic क्याना समझे आप लो, clear, okay, तो यह सारे जीजे, जो book level की जीजी, मैंने आपको समझाया, average current क्या है, instant variance current क्या है, unit क्या है उसका, dimensional formula आप इससे बना सकते हो, तो scalar या tensor quantity की कहते हो, उसे tensor quantity है क्या, charge से current, current से charge, fine करना, दो एक्सांपल, नहां पर मैंने दिये, दो आपको अंदर करवा है, चार एक्सांपल हो, यह सब तीजे आपने पड़ी, यह होता है, basically electric current, लेकिन, लेकिन, आप लोग सुचोगे, sir, यह भी तो टैंस तक पता था, नया क्या है, अभी तक आपको समझ मैंने यहा, what is current, what is electric current, मैं आप आपको इस figure से समझा हो, अच्छे से ध्यान रचना, यह एक conductor है, तीपरा एक conductor है, उस conductor में मैंने इस M को positive N से जोड़ दिया, यह एक battery है, देखिया, एक battery है, कैसी battery है, V-volt की है, बैटरी का देता है, chemistry, अल बैटरी है, यह battery में chemical energy होती है, कौन से energy होती है, chemical energy, आप समस्तों ना, chemical energy, अब यह chemical energy इस battery के अंदर है, वहाँ से यह जो N है, positive N, जहां पर proton positive चार्ज रहते है, अब मैं कुछ यह different language में समझा हूँगा, आपको ध्यान रचना, क्योंकि अब जो चलेगा, पांच मिनीट में वो बहुत फास्टरी दस मिनीट पर चलेगा, लेकिन बहुत important है, यह positive N है, जहां पर positive चार्ज रहते है, यह negative N है, जहां पर negative चार्ज रहते है, यहां से positive चार्ज move करने लगेंगे energy लेकर, वो energy होती है QV, यह तनी energy QV, तबकि जो बैटरी से energy ली, वो energy लेकर भाग रहे है कौन positive charge, energy कहां से लाए, बैटरी से, कौन सी chemical energy है, अब उस energy को उठाया, अब वो energy लेकर भाग रहे है, अब यहां से energy लेकर किस N तर रहे है, तो simple logic है, यह positive है, इस सब नेगेटिव है, तो क्या positive to negative, क्या एक external electric filter हो जाएगा, अब अधे electric filter होगा ना, बैटरी को वज़े से, positive to negative, तो यह positive to negative एक electric filter है, यहां से charge सारी energy लेकर आए, किट नहीं, QV जीत रहे है, सब दो कि QV energy कराँ साई, याद करो चक्टर नमबर 2, potential energy, जब एक charge को दूसरे charge के करीब लाता है, किट नहीं होती है, QV, potential energy, फई रहे है, अला कि और detail में आपको अच्छे से समझ लागा, यहां से बैटरी से positive charge इतनी energy लेकर motion कर रहे है, और यहां से इतनी energy लेकर यहां तक आये, तो इस conductor के अंदर जो proton, electron थे, सब को energy दे लिए, अब एक्सापल के लिए मैंना मानलो, एक electron, एक proton लिया, तो यहां पर proton है, यहां पर electron है, यह energy आए, दे लिए, अब चैसे ही electron, proton को energy मिले की वो लेकर energy flow करेंगे, तो electron इस सरफ मूँ करेगा और proton इस सरफ, अब electron प्रोटोन जब भूसर करने लगेंगे, फ्लो करने लगेंगे, आपस में दूसरे से, तो हो सकता है, उनके बीच में कुछ टकडाओं हो जाए, उनके बीच में आपस में कुछ accident हो जाए, तो उस ये positive charge जब यहां से flow करके बार आते है, तो उनकी allergy zero होती है, केचनी होती है, zero, that means यहां पर बहुत ध्यास समुख है, क्या इस battery से जितने charge निकले, क्या वो zero हो है, नहीं, मैं आपको logic से समझा रहा हूँ, inside the conductor बहुत सारे proton electron होंगे, मैं कोई fixer ratio नहीं बताता, इतने हैं या इस battery से 50 electron निकले, sorry, 50 proton positive charge निकले, तो 50 charge यहां से QV energy लेको, full energy के साथ, running कर रहा है, भागड़ा है, भागड़ा है, यहां तक आ गए, वो 50 proton यहां तक आए, फिर यहां से जैसे बाढ़ा है, उनकी energy zero, that means proton कम नहीं हुए, energy zero होई, मतलब उनके पास जो QV energy थी, वो zero होई, जब यहां से बाढ़ा निकलेंगे, तो वो सारे proton वापिस यहां तक आ जाएंगे, that means पचास निकले थे, पचास वापिस आ गए, तो वेस्ट क्या हुआ, only for energy, तो आप लोग सुझा, energy करी कहां, ख़़ी कहा energy, तो कि यहां से QV डेके निकला, बाहर निकला तो zero यहां use होगी, आपके घरों में use होई ना, tube light में, bulb में, जैसे के AC, fan, जो भी कई भी आपने घरों में use करती, यही situation, circuit आपके घरों की चलती है, यहां से energy लिया, use करती है, zero हुआ, again energy लिया, फिर use करती है, zero हुआ, तो हो रहा है क्या, इस connecting wire में यह जो positive charge है, वो flow कर रहे है, उसे ही हम कहते है, electric current I, that means electric current I is what, electric current वो ही है, जो amount of charge flow कर रहे है, energy लेती है, that means electric current is one type of energy, one type of energy flow, energy जो flow कर रही है, उसे ही आपने electric current नाम दिया, यह एक पर रहे है, यह electric current की more reasonable definition, one type of energy flow, यहां पर किसी object का, कोई particle का नाम नहीं, यह electric current की energy का flow जो हो रहा है, उसे electric current करते है, ठीक है, I hope कि आपको अच्छे समझ मारबागा, तो हो सकता ही है, यह पूरे topic में से यह वाया topic आपको यहां तब पक्ता समझ में आ रहा है हो, तब जो लाश्ट नहीं बार करते है, Ohmslow, George Simon Ohm, नाम के एक scientist है थे पाई साप, वो अपने लैप में बेठा हुए थे, तो एक situation आई, आई, fix situation, जैसे कि जब वो लैप में प्राक्टिकल कर रहे थे, उन्होंने चेक किया, कि current I is directly proportional to voltage, अदर्वाज आप ऐसे भी कह सकते हो, voltage is directly proportional to current I, आप में आप वोल्टेज इंक्रीज करोगे तो current बड़ेगा, और current इंक्रीज करोगे तो voltage बड़ेगा, तो उन्होंने उनके practical में इतना बताया, वहां पे त्याप्रेचर थे, वहां पे temperature fix है, जब वो प्राक्टिकल कर रहे थे, तो उन्होंने बताया कि voltage और current दोनों एक उ 2A करन बड़ा, 3V बड़ा, 3A करन बड़ा, जैसे जैसे voltage increase हो रहा है, वैसे वैसे current भी इंक्रीज हो रहे है, तो वी प्राक्टिकली आई, बाहर में उन्होंने प्राक्टिकली जिम्बल निखाल करें, एक constant लगा है, जो V is equal to IR, आ जो था वो constant था, और उस constant का नाम दिया है resistance, ठीक है, यह George Simon Ohm ने जो practical किया था, तब जाके यह, जैसे कि voltage किया चीज है, वो तो आपको reality में पता है, जैसे मैं normally आपको यह पूरे chapter में जो आप electric current पड़ोगे, अभी 3rd chapter में, आपके घरो में जो supply आता है, वो current ही है, no doubt, बड़ यह जो current पड़ोगे, जैसे आप practical आपको थोड़ा सा चटका है, उसमें ज्यादा कोई damage कुछ होने वाला आपके जीवन में नहीं है, लेकिन आप reality में, मालो, 6 वर्ट का voltage आपको supply देदू, यह आपको 200 वर्ट देदू, तो आपको difference आपको समझ माता है, सब 200 वर्ट में, आपके प्रान पकिन मताँ आप चल बस हो के पता नहीं चले जाओगे, तो यह सब चीजी होती है, तो voltage जितना ज्यादा दो कि उतना ज्यादा आपको नुक्सान होने वाला है, तो यह सब चीजी voltage से आपको समझ माता है, यह voltage और current एक दूसरेट है प्रभोश करें, टैरेकी प्रभोश करें, जैसे V बढ़ेग पतब के resistance R V by I के ratio पे depends नहीं करता, वैसे ही जैसे capacitance Q by V के ratio पे depends नहीं करता, उसके लिए कुछ formula लाए थे, epsilon 0 A upon D याद है ना, वो पेरेदल प्रेट कापसिटर वाला, that means के capacitance Q by V पे depends नहीं करता, उसी तरह resistance V by I पे depends नहीं करता, उसके बाद, unit of resistance, जैसे scientist का नाम क्या जोर्च साइबन हो, उसी के नाम से unit है ohm, resistance का unit क्या होगा, ohm, जिसे ऐसे रेरोट करेंगी, एक symbol है, omega, उमेगा पढ़ते है इसे, पर आप ohm कहोगे, तब भी चलेगा ohm, ऐसे ohm, ठीक है, तो ये resistance का unit है, उसका dimensional formula बना सकते हो, इस formula से voltage का 12-31, और current का A1, तो आप इससे बना सकते हो 12-32, तो ये बनाना अलग बाद ह तो ये सब बाद में बता ही, उसके बाद, साइमन ओन हमके साइकिस का बता है, कि V i का जो relation था, वो जो graph मिला, वो straight line graph था, V versus i का जो graph था, वो straight line नहीं था, क्यूंकि आपने एक volt बढ़ाया, तो एक ampere बढ़ाया, दो volt बढ़ाया, तो दो ampere कर बढ़ाया, तीर volt बढ़ाया, तो ती ampere कर बढ़ाया, जैसे जैसे voltage increase हो हो रहा है, और दोनों equally increase हो रहा है, साथ में दोनों equal है, तो straight line graph मिले था, अब straight line graph मिला, तो यह जो आपको दिखाई दे रहा है, यह वाला, इतना portion, उसे कहते है slope, अब slope, slope को क्या कहते है, m, slope दे आरे न, जो जिसका एक formula, मैं स्वालों को पता हो, y is equal to mx plus c, हलाला कि यह सम slope है, अब इसे कहेंगे 10 theta, यह 10 theta जो है उसे ही slope कहेंगे, अब आप सोचो कि यह जो आपको दिखाई दे रहा है, उसमें मैंने यह line पास की, और यह line, तो यहाँ पे जो angle अंदर की तब दिख़़ा है, वो theta angle है, वो angle theta, तो 10 theta is equal to what, opposite of what, adjacent to delta v by, that means 10 theta जो आपने फाइन किया, इस graph में, वो कितना delta v by i, but v by is equal to what, resistance, तो आपने जो slope find किया, क्या होई ही, आपको resistance देता है, मतलब कि v by i का, v versus i का जो graph होगा, उसका जो slope find करोगे, वो आपको v always क्या देगा, resistance देगा, r is equal to delta v by i, यह मतलब जैसे जैसे delta v का increase होना है, क्या वैसे वैसे slope increase होगा, जैसे इतना slope है, तो delta v इतना ही है, अब आप सुचो delta v increase होगा, तो यह slope to increase होना है, तो r increase होगा, तो आपको अच्छे से समझे है, r होगा, अब आप logic से याद रखना, कि simple चीज़ है, कि v i का graph यहा कुछ devices ohmslow को follow करते हैं, अबे करते हैं, जैसे कि मान लो, अगर उस device में v i का graph straight line है, तो उस device को ohmic devices नहीं है, और कुछ devices ऐसे हैं, जैसे कि आप chapter number 14 में बढ़ोगे, diode, transistor, tunnel diode, galium archivite, solar cell में यूज़ करते हैं, यह साड़े जो devices हैं, उसमें v versus i का graph कहीं भी straight line नहीं है, कुछ different ही है, कहीं v की एक value है, तो current की दो value है, current की एक है, तो voltage की दो value है, voltage की कम है, तो current की बहुत ज्याद है, current की कम है, तो voltage की बहुत ज्याद है, ऐसी सब situation है, उस devices को कहेंगे, non-ohmic devices, in short, ohms नाम का, जो scientist है सिर इतना बता रहा है, कि अगर v i का graph straight line आया, तो ohmic devices है, straight line नहीं आया, तो non-ohmic devices है, और ये लोग कहीं से भी fundamental, लोग नहीं है, fundamental किसे कहते हैं, low of conservation of energy, और जगा applied हो, low of conservation of charge, low of conservation of linear momentum, low of conservation of angular momentum, ये सब होते हैं, fundamental, हर जगा पे पूरे universe में equally applied होते हैं, और ये वाला जो था, आप देख रहे हो, ति इस chapter में पढ़ रहे हो, तो ये ohm slow, आवे हो, ये आपर follow कर रहा है, और chapter number 14 में जाओगे, तो ohm slow, खदा, मतलब कि ये fundamental नहीं है, उसकी lab के लिए था, इस topic के लिए था, अलागे अर जगा apply हो, ऐसा low नहीं है, तो ये आपको initial में थोड़ा थोड़ा समझनाया होगा, इस chapter का focusing क्या है, तो मैंने आपको पूरे chapter के topic ब बताया कि किस तरीके से current क्या चीज़ है, रियलिटी में क्या है, वो आपको बताया, और मैंने फिर आपको ohm slow के बारे में होताया, तो ये simple, थोड़ा-थोड़ा मैंना कि कुछ भी नहीं चलाया, ये जो था, normal level का था, 10th level का था, introduction level का था, ये chapter 3 स्टार हो चुका है, आज क अच्छी तरीके से पढ़ना है, और आगे बढ़ेंगे, लेकिन याद रखने है, पहला लेक्टर जिसको समझना है, फूरा chapter समझ पाएगा, अलाकि इसमें समझ में नहीं आए तो कुछ भी नहीं आएगा, तो अकर नहीं समझ में आता, तो आप one tag भी कर सकते हो, और आप मुझे पूछ सकते हो, WhatsApp से या call करके हो, ठीक है, नेक्स लेक्टर में फिल मिलेगे, थैंक यू